नमस्कार किसान भाइयों, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं। वो है कि हमें SSP यानी कि सिंगल सुपर फॉस्फेट कब देना चाहिए। इसको लेकर किसानों की कई भ्रांतियां रहती हैं कि साहब जो SSP होता है उसको हम बोने के पहले फेंक दें कि और दें या बीज के साथ मिला दें या बाद में भी दे सकते हैं क्या, या गर्मियों में देना चाहिए क्या, ये कितने दिन बाद में पौधों को उपलब्ध हो पाता है। तो इन सब तमाम भ्रांतियों का जवाब देने की मैं इस वीडियो रिपोर्ट में कोशिश करूंगा। मैं SSP के साथ साथ DAP को भी कवर करने की कोशिश करूं कि इसे कैसे और कब देना चाहिए, क्योंकि DAP और SSP दोनों ही फास्फोरस के मेजर सोर्स हैं और फास्फोरस सॉइल के अंदर, मिट्टी के अंदर इमोबाइल होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं कर पाता। आप जहाँ डालते हो वो लगभग वहीं रहता है। किसान भाइयों, यदि इस पूरी बात को कि फास्फोरस युक्त जो फर्टिलाइज़र SSP और DAP है इसको कब डालना चाहिए, इसको यदि मैं एक लाइन में बोलूं तो वो ये है कि आप जितना बीज के पास में और यदि खासकर बीज के नीचे जित आपके लगभग एक इंच से लेकर और दो तीन इंच तक, यानी कि बीज के जितना पास इसको इसको और पास में भी स्पेशली नीचे इन फर्टिलाइज़र को आप डाल पाओगे तो वो बेस्ट है। तो उसके तरीके क्या क्या हो सकते हैं? तो सबसे पहला तरीका ये है कि आप बुआई करने से पहले SSP या DAP दे दें। कैसे दे सकते हैं? या तो आप बोने के पहले आप उस SSP या DAP को फेंक सकते हो, उसके बाद में वो मिट्टी के अंदर जब बुआई करेंगे या कोई आप जुताई करेंगे तो वो मिट्टी के अंदर मिल जाएगा और आपके पौधों को उपलब्ध हो जाएगा, पर यह बहुत अच्छा तरीका नहीं है। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि बुआई के पहले आप जिस गहराई पे बीज डालेंगे उससे थोड़ा सा नीचे गहराई पे इसको की उराई कर दें, SSP या DAP की आप उराई कर दें बुआई के पहले। ये थोड़ा ठीक है कि भाई आपका SSP या DAP है वो नीचे ज़मीन में चला जाएगा बोने के पहले और नमी वाली जगह चला जाएगा, और अब आप उसके ऊपर बुआई करेंगे तो आपका बीज उस खाद से थोड़ा ऊपर पड़ेगा। तो जब जड़े आप जैसे आपके इस गहराई के ऊपर बीज पड़ा है, सॉरी इस गहराई पे आपकी खाद पड़ी है और इस गहराई पे आपका बीज पड़ा है, तो इसकी जब जड़ें नीचे जाएंगी तो वो डायरेक्ट खाद के कांटेक्ट में आ जाएगी। लेकिन खाद वाली लाइन कहाँ है, बीज वाली कहाँ आएगी, इसका कोई अता पता नहीं रहता। तो बहुत आइडियल तो नहीं है, लेकिन बुआई के पहले फेंक देने से तो बेहतर है कि हम बुआई के पहले SSP या DAP को हम उराई कर दें। और तीसरा तरीका ये हो सकता है कि बुआई के साथ SSP या DAP देना। बुआई के साथ कैसे दे सकते हैं? एक तरीका हो सकता है बीज के साथ हम SSP या DAP को मिलाकर हम बुआई कर दें। ये, ये तरीका बहुत अच्छा है एक तरीके, एक, एक, एक मायने में। वो ऐसे कि इसमें बीज के बिल्कुल कांटेक्ट में आसपास खाद रहती है और जब पौधा उगता है इनिशियली तो उसको बिल्कुल पास में ही आपको खाद मिल जाती है और बड़ा उसका अच्छी विगर होती है, अच्छा पौधे का शुरुआत में उसकी चाल अच्छी अच्छी होती है, सब चीज़ें ठीक होती हैं। बस इसका एक ड्रॉबैक ये है कि कई बार कुछ बीज बहुत सेंसिटिव होते हैं तो वो खाद के साथ उराई करने से उनका जो जर्मिनेशन परसेंट है यानी कि जो जमाव है वो थोड़ा कम आता है। तो वो इस मेथड की प्रॉब्लम है, इसको पॉपअप मेथड कहते हैं कि जब आप बीज और खाद को दोनों को मिला के जब देते हो, चाहे आप SSP दो चाहे DAP दो, तो एक तीसरा तरीका ये था, अच्छा तरीका है। बस ये ध्यान रखना कि बहुत सेंसिटिव फसलें जो हैं जिनको खाद के साथ और के बोने से उनका जर्मिनेशन कम आता है, उसके अंदर इसकी प्रॉब्लम है। और कोशिश ये करें कि इसके साथ बहुत ज़्यादा मात्रा में खाद नहीं ले। जैसे DAP या SSP आप मिला रहे हो तो ऐसा नहीं कि आपने बहुत ज़्यादा मात्रा में खाद ले ली और बीज थोड़ा है तो उसमें तो आपके जर्मिनेशन की प्रॉब्लम आएगी, लेकिन थोड़ी मात्रा में मतलब एक ज़रूरत मुताबिक सी आप खाद लेके उसमें बीज के साथ मिक्स करके उड़ाई कर रहे हैं तो ये तरीका अच्छा है। और जो आपका चौथा तरीका है जो हम लोग करते थे, हम मेरे भी हमारे घर में भी बचपन में पिताजी ऊँट रखते थे तो हम भी बुआई करते थे। जब कॉलेज में पढ़ने नहीं गए थे उससे पहले तक ऊँट से बुआई बुआई करते थे। तो ये हमारे एरिया में काफ़ी था, स्पेशली जो शेखावटी का एरिया था, बाकी एरिया में भी होगा मुझे नहीं पता। इसमें हम क्या करते थे स्पेशली जैसे कि गेहूं की बिजाई जब करनी होती थी तो आगे आगे जो ऊँट का जो हल चलाता था वो तो DAP ओढ़ता हुआ जाता था, ठीक है। जैसे इस गहराई पे यहाँ DAP ओढ़ता गया आगे आगे और उसके पीछे पीछे ओढ़नी से ओढ़नी से गेहूं का बीज डालते डालते जाते थे। तो जो आपकी जो DAP या जो SSP होता था वो तो गिरता था नीचे यहाँ। जैसे मैं आपको बताऊं कि जैसे ये आ, आ, जैसे ये खूड़ है, ये बीच वाला खूड़ है, तो नीचे यहाँ जड़ में आपका DAP गिर रहा है और आ, अगला जो पीछे पीछे जो आपका गेहूं डालने आ रहा है वो इस कोने के ऊपर आपका गेहूं डालता रहेगा और अगला जब ऊँट का जब उम्र आएगा तो वो मिट्टी उसकी इस गेहूं के बीज के ऊपर गिरेगी, तो बीज भी इसका कवर हो जाता था। और वो होता ये था कि यहाँ यदि आपकी खाद गिर रही है तो उसके साइड में यहाँ बीज गिरता था, उसको आ, मतलब बिलो सरफेस ही रहता था, और लेकिन वो भी आपकी खाद यहाँ और साइड में यहाँ बीज रहता था, तो उगने में भी उसके कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी और उसके बीज के आसपास भी खाद होती थी। तो ये भी एक तरीका था। और जो पांचवा तरीका है, जो सबसे बेस्ट तरीका है, वो है सीड कम फर्टी ड्रिल का आप इस्तेमाल करें। यानी कि जो डबल पेटी की सीड ड्रिल आती है जिसमें आपका खाद डालने की पेटी अलग होती है, बीज की अलग होती है, तो उसके अंदर परफेक्टली जो आपका जैसे बीज यहाँ गिर रहा है तो उसके नीचे यहाँ खाद गिर रही है, यहाँ खाद गिर रही है तो बिल्कुल उसके जड़ के नीचे है, जब वो पौधा उगेगा तो उसको तुरंत जस्ट नीचे उसको खाद मिल जाएगी। तो ये चार पांच तरीके हैं जिनसे आप SSP या DAP दे सकते हैं।
और बस इस बात को फिर यदि कंक्लूड यही कर सकते हैं कि आपको अपनी जो खाद आप SSP या DAP दे रहे हैं वो बीज के आसपास रखनी है, वो आपकी एक इंच से लेके दो तीन इंच तक दूरी हो सकती है, लेकिन कोशिश ये करें कि बीज है उसके जस्ट पास में खाद मिलेगी तो वो बेस्ट रहेगी। ये नहीं कि अब गेहूं का सीजन है, रबी का सीजन है, हम पिछले गर्मियों में SSP दे दिया हम काम करेगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। नमस्कार, जय हिंद।